हम मुस्तफ़ाबाद में चले गए थे आज ही तो मैं आई हूँ कपड़े लत्ते एक जोड़ी से जो गए थे वही पहने हुए थे।
लेने भाई गाड़ी नहीं ले सका अपनी। कुछ ले नहीं पाई भाई कहते रहे अपनी गाड़ी।
कुछ नहीं निकाल पाए।
नहीं जी, हमने अपनी अपनी लाइफ में कभी ऐसा ज़िंदगी में कभी नहीं देखा। इतने दिन हो गए हमने आज तक ऐसी लड़ाई कभी देखी ही नहीं है।
NewsClick की तरफ से आज हम पहुंचे हैं शिव विहार में। यहाँ पर जो हिंसा का नंगा नाच 25 तारीख को लोगों ने देखा, आज वे हिम्मत जुटा के वापस अपने घर को देखने के लिए आए हैं। तब तक यहाँ पर आने की भी हिम्मत इन परिवारों को नहीं हुई थी। और हैरानी की बात है कि आज ही मनीष सिसोदिया जो दिल्ली के उप मुख्यमंत्री हैं, वे भी यहाँ पहुँचे हैं। यहाँ पर जिस तरह से टारगेटेड हिंसा की गई, हज़ारों की संख्या में लोग आए और हमने देखा कि एक ही ढंग से चुन चुन के मुसलमानों के घर, चाहे वो कांस्टेबल हों, चाहे वो पढ़ाने वाले लोग हों, कहीं पर भी चुन चुन के निशाना बनाया गया, उनके घरों को जलाया गया, संपत्ति को जलाया गया।
असल में जब गली में हम देखते हैं, एक तो लाइट नहीं है, मेरा मकान पूरी तरह से जला हुआ है, मेरी गली के सामने गाड़ियां जली हुई हैं, मेरे जो परम मित्र हैं बचपन उनके जो मित्र हैं, मेरे बराबर वाला जो मकान है वो खंडर है। अब ऐसी हालत में जब गली के अंदर गाड़ियां जली हुई हैं और लाइट नहीं है, गली में मलबा पड़ा हुआ है, घर के अंदर आग लगी हुई है, तो क्या एक सामान्य व्यक्ति डरेगा नहीं? डर तो नेचुरल है। तो अगर मैं डर रहा हूँ तो क्या मैं गलत कर रहा हूँ? कोई भी होगा ऐसी कंडीशन में जब, जब उसके छोटे छोटे मासूम बच्चे रात के साढ़े बारह बजे जब चारों तरफ आग जल रही हो, कांच पड़ा हो, नंगे पैर निकल के जा रहे हो रोकते भी बिलखते हुए, और तो कई लाशें अपनी आंखों से देखी हों जिन लोगों ने, जलते हुए को देखा हो, तो क्या ऐसी कंडीशन में भी डर नहीं लगेगा तो कब लगेगा?
यहाँ पुलिया पे आए हुए थे एक सम डंडे लेकर और नारे लगाते हुए। फिर पत्थरबाजी यहाँ से चालू हो गई तो वो पेट्रोल के बम वगैरह जो बोतल वगैरह में आग लगा के इधर फेंक रहे थे। बहुत बहुत हालात खराब हो गए। नीचे जब मैं अपने घर से निकला था यहाँ से तो सामने मेरे सामने सिलेंडर में आग लगी हुई थी, कब फट जाए मालूम नहीं, सिर्फ जान बचाकर भाग रहे, घर तो छोड़ना ही पड़ा सब पूरा।
ऊपर जाके देखो आप, पूरा संदूक भरा बहू का बर्तन रखा था, वो सब तबाही हो गई। हमारे तो एक लड़के की एक लड़की की सब चीज़ जेवर सब ले आए थे, पैसा भी रखा था, खरीदारी कर रहे थे हम।
एक मेरी बहन की दो शादी इकतीस तारीख को उनकी बारात आती।
मैरिज होम भी बुक हो गया, इकतीस तारीख की थी ये, इकतीस मैरिज होम भी बुक हो गया।
हाँ। कारड वारड सब छप गया हमारे सब।
आपको सबूत मैं क्या क्या दिखाऊं।
वाइफ के गहने थे वो भी ले गए, थोड़े से कुछ पैसे थे वो भी ले गए, खाली कर दिया, बर्बाद कर दिया। दस साल की सर्विस थी सर, जो कुछ कमा रखा था सब बर्बाद।
मनीष जी बहुत लेट हो गए आप आने में।
इसी घर में मैं इसी घर में मेरा जन्म हुआ है और काफ़ी मेरे फादर वगैरह सब इधर ही रहते थे। तो I think forty forty years हो गई, चालीस साल हो गए, आज तक कभी ऐसे नहीं हुआ। सब हिंदू मुसलमान सब एक साथ रहते हैं हम लोग, कभी ऐसा नहीं हुआ। ये फर्स्ट टाइम हुआ है, फर्स्ट टाइम भी ऐसा हुआ, कभी भूल नहीं पाएंगे इस तरह से। घर के आगे सिलेंडर फूट रहे हैं, गाड़ियों में आग लगाई जा रही है। ये न्यू गाड़ी खड़ी है डिजायर, सिक्स मंथ हुआ है, आई थिंक सिक्स मंथ ही हुआ है इसे भी।
हाँ, ये हमारे मतलब दोस्त की है, माजिद नाम है उसका, हमारे दोस्त की है। मैंने भी खूब चलाई है। अब ये नहीं पता था क्या हुआ, सब इनके घर में भी लूट मार हुई है, हमारे में भी हुई है। सामने हमारा घर है, ये भैया है हमारे, इनके भी घर में आग लगा दी है सबके दोनों के में।
ये तो बहुत अच्छे लोग थे, ये तो हमारे जो हारी तकलीफ, हमारे ससुराल है, हारी तकलीफ हो जाते थे, संग लग लेते थे रात को बारह बजे एक बजे।
बातचीत होती थी
कोई ये नहीं थी कोई जी हमारी दुश्मनी हो कि किसी से कोई लड़ाई वड़ाई नहीं, गली पूरी अच्छी थी।
तो आसपास हिंदू लोग हैं, उन्होंने किसी ने हेल्प की?
हाँ, यहाँ पे हमारे एक मिश्रा जी रहते हैं आ, सामने गली में, उनका बेटा और वो खुद वो गैस के एजेंसी पे सिलेंडर ढोके घरों में जो डिलीवरी करते हैं, उनके फादर डिलीवरी उसका काम करते हैं। उनके बेटे ने हमारे साथ उन दंगाइयों का मुकाबला किया एक, अच्छा जी, और उनके फादर ने भी मुकाबला किया।
मैम मैं स्कूल में गाड़ी चलाता हूँ, स्कूल कैब। तकरीबन मान लीजिए सामान घर के अंदर था, साढ़े चार पाँच लाख का सामान था और बाकी ये मकान जो है जल गया सारा। ये बैठेगा पंद्रह लाख पंद्रह लाख के करीब बैठ जाएगा, पंद्रह बीस लाख के। मेरी गाड़ी भी है एक इधर में, एक सब वो जला दी है जिससे मैं बच्चे पहुँचाता था, इसी से पहुँचाता था स्कूल में भी और घर पर भी।
हाँ हाँ हाँ। और कितना पैसा मिल जाता था आपको?
तकरीबन तीस बत्तीस हज़ार रुपये मिल जाते थे मैं।
तीस बत्तीस हजार।
हाँ,
तो अभी आपके पास आजीविका अपना कुछ चलाने के लिए भी कुछ और नहीं है दिया।
कोई कुछ साधन नहीं बचा मैम।
चार बज के सत्रह मिनट पर मैंने Delhi Police को कॉल किया था और तकरीबन मैंने अपने बच्चों को अपने बड़े भाई के मकान में भेजा है। तकरीबन नवाब छः सात बज रहे होंगे, छः सात बजे, ये बराबर वाले मकान वाले हैं, छः सात बजे मेरे मेरे तीनों बच्चे और वाइफ को मैंने भेज दिया, तुम उसमें, मेरा मकान तो लकड़ी का दरवाजा एक लात मारती टूट गया, वो मकान थोड़ा मजबूत था उसमें भेज दिया हमने। <clears throat> फिर मैं खड़ा रहा, मुझे क्योंकि चवालीस साल की उम्र हो गई है, मैंने एट्टी फोर देखा है, नाइन्टी टू देखा है, तो अक्सर क्या देखता था मैं, जब दंगाई भीड़ होती थी वो घंटे में, दो घंटे में, तीन घंटे में पथराव दोनों तरफ से होता था और पुलिस आ जाती थी, शांत हो जाता था। लेकिन जब तीन घंटे हो गए तब मुझे एहसास हुआ अंदर से कि ये सामान्य घटना नहीं है, ये असामान्य है, अब अपनी जान बचाओ। तो फिर क्या करा, मैं अपने बड़े भाई के मकान में चला गया। गली के अंदर जितनी भी औरतें थी, बच्चे थी, बीमार लोग थे, सबको हमने अपने, क्योंकि मकान ठीक था, मजबूत था, उसके अंदर बंद रहे। फिर मेरे जो बड़े भाई हैं <clears throat> वो भी लगातार फ़ोन कर रहे थे, लगातार सौ नंबर पर कई कॉल की उन्हें, बैक टू बैक, कोई रिस्पॉन्स नहीं आया। फिर उन्हें जॉइंट कमिश्नर ऑफ पुलिस को फ़ोन किया, उन्होंने डीसीपी को फ़ोन किया, फिर एसीपी की टीम आई, सही साढ़े बारह बजे हमारी जान बची, तब निकले हम यहाँ से।
मैं तो सोन भर कॉल ही कर सकता था, कर रहा था मेरे मोबाइल के अंदर अब भी वो है तकरीबन, जब करता रहा करता रहा करता रहा, कोई रिस्पांस नहीं मिला। फिर यहाँ अंधेरा हो गया, इसमें आग लग गई गाड़ी में, और वो फिर इधर से भी आग लगनी शुरू हो गई। तो एक बार को पाँच सात मिनट के लिए पैरामिलिट्री वाले दस बारह जवान आए थे यहाँ, तो हमने सोचा शायद अब ये यहीं रहेंगे और मामला शांत हो गया होगा, लेकिन वो पता नहीं क्या हुआ, दस मिनट फिर वो चले गए। उनके जाते ही जो है हम अपने घर मैंने बंद करा, अपनी फैमिली को लिया, और मेरे भाई का मकान है वो आ गए, और इधर की सारी फैमिली को लिया, हम अपने उस मकान में चले गए। थोड़ा मजबूत मकान है, मैंने अगर गेट तोड़ेंगे वो गेट नहीं टूटेगा, हमारा टूट जाता गेट।
हाँ जी, टूट जाता है वो, टूटा हुआ कुंडा उसका, उसका कुछ कुंडा ना हैंडल, वो टूटा हुआ उसका हैंडल। तो हम वहाँ जाके छुप गए और हमें लाइट हमने बंद कर दी। फिर हमें सिलेंडर फटने की आवाज़ आती रही और आवाज़ आ रही थी, चलो चलो ठंडे मत पड़ो, चलो चलो ठंडे मत पड़ो, जला दो जला दो। हम चुप थे, हमारे बच्चे ही, मैंने कहा खामोश रहो, टॉयलेट भी यूज़ मत करो, पानी अगर नीचे देख लेंगे जाते हुए तो उन्हें पता लग जाएगा कि इसके अंदर कोई ना कोई आदमी है। आना तो चाहते हैं लेकिन डर तो है, हमें डर है। अगर मान लो हम यहाँ आते हैं, हम तो मान लो हम ड्यूटी पर हैं और हमारे बच्चे यहाँ अकेले हैं, तो हम ड्यूटी करेंगे अपने बच्चों के बारे में, हमारे धकड़ धकड़ होती रहेगी, कभी कुछ हो ना जाए।